Hello dear students, welcome to Nourish Education. आज जो मैं एक्टिविटी लेकर आई हूँ वो है life cycle of different things. अब Life cycle क्या होता है? A life cycle is a process that reflects all the developmental stages of a living being. तो एक लिविंग बीइंग की डिफरेंट stages जो होती हैं वो होती हैं उनकी life cycle. Let us study about life cycle of chicken, then a frog and a butterfly. तो Frog, Butterfly और chicken, इन तीनों की हम अब डिस्कस करेंगे। Let's see, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि हमें इसके लिए क्या-क्या मटेरियल्स चाहिए। हमें चाहिए कुछ टेम्पलेट्स जो Frog के हैं, ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे, आप प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हैं। मेरे पास ये डिफरेंट टेम्पलेट्स थे। ये Frog की Life cycle है पूरी, और ऐसे ही मेरे पास Butterfly की है जिसमें कैटरपिलर वगैरह भी है, और साथ ही Chick के लिए भी है। ये हो गई Butterfly की। और साथ में चाहिए फेविकॉल इन्हें स्टिक करने के लिए, और कुछ स्केच पेन्स। आपके फेवरेट कलर्स आप चूज़ कर लीजिए। तो let us start the activity of the life cycle of different living beings. तो सबसे पहले हम जो स्टार्ट करेंगे एक्टिविटी वो हम देखेंगे ये Frog की Life cycle. इसके लिए मैंने इन्हें अरेंज कर दिया है और ये मैं आपको समझाऊंगी कि कैसे हम डिफरेंट stages इसकी कर सकते हैं। तो Frog की Life cycle के लिए आपको देखना पड़ेगा, Frog जो है वो एम्फीबियन होता है। The female जो है सबसे पहले बहुत सारे eggs ले करती हैं इन वाटर। ये मैं स्टिक कर रही हूँ। डिफरेंट stages हमारी ऐसे कंप्लीट हो जाती हैं। इनको मैंने सीक्वेंस में स्टिक कर लिया है। अब मैं आपको इसकी stages डिफरेंट मैं बताऊंगी। ये जो सबसे पहले है, ये फीमेल यहाँ पर egg ले करती है लार्ज नंबर में वाटर में। फिर each egg hatches into a tadpole. और ये जो है ये देखिए थोड़ी सी इनके अंदर लंबी लंबी इनकी टेल टाइप दिख रही है। तो this is the egg के बाद का जो स्टेज है वो ये होता है। उसके बाद आती है कि इलोंगेटेड जो उनकी टेल है, और अभी वो ब्रीथ करते हैं गिल्स के थ्रू, क्योंकि इनके गिल्स भी होते हैं और धीरे धीरे ये लंग्स डेवलप होती हैं इनकी। उसके बाद आप देखिए नेक्स्ट स्टेज में उनकी टेल भी है और साथ में कुछ लिम्स भी बन गए हैं। The tadpole grows into a young frog. अब ये जो है फ्रॉगलेट है जिसमें टेल जो है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है और उसके दोनों लिम्स आ गए हैं। अब नेक्स्ट इस प्रोसेस में फ्रॉगलेट जो है वो अब now becomes the adult frog, और during this process froglet loses its tail and gills and develops lungs to breathe on land. तो ये हो गई हमारी Life cycle जिसके अंदर हमने देखा eggs, फिर टेडपोल, फिर फ्रॉगलेट और लास्ट में adult Frog. ये मैं यहाँ पर लिख देती हूँ life cycle of frog.
I hope आपको ये life cycle clear हो गई होगी। It is very interesting to know that frog की सबसे पहले जो होती है वो एक टेल होती है और गिल्स भी होते हैं लाइक अ फिश, लेकिन धीरे-धीरे ये लूज़ हो जाते हैं, गिल-, गिल्स भी चले जाते हैं और टेल भी, और उनके लंग्स आ जाते हैं। That is why they are amphibians. They can live both in water as well as on land. ये इसकी stages मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। सबसे पहले eggs, इसके अंदर एक स्पंजी मटेरियल होता है जो eggs को जोड़े रखता है, इसीलिए आपस में ये प्रोटेक्टिव शील्ड का काम करता है और ये आपस में जुड़े रहते हैं। ये देखिए, ऐसे एक यंग फ्रॉगलेट है, उसके बाद adult Frog बन जाता है। टेडपोल में जब इसकी एक इलोंगेटेड टेल जो निकलती है, जो आपको eggs के बाद दिखाई दे रही है, ये वाली स्टेज भी उसकी टेडपोल की ही होती है। अब आते हैं हम नेक्स्ट पर, Chick की Life cycle पढ़ते हैं फ्रेंड्स, उसकी Life cycle देखते हैं। अब चिक्स आपको पता ही होगा, सबसे पहले जो हेन होती है, the female bird lays eggs and sits on the eggs for a few weeks to keep them warm. तो ये हम सबसे पहले अरेंज करेंगे। ये मेरे पास डिफरेंट टेम्पलेट्स हैं जिनको मैं अरेंज करके पहले सीक्वेंस में बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं लूँगी एक फीमेल हेन, फिर वो ले करेगी eggs, फिर फिर she sits on the eggs for a few weeks to keep them warm. इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंक्यूबेशन, जिसमें जो हेन है वो eggs पर कुछ वीक्स के लिए बैठती है और उसे वार्म रखती है। उसके बाद once the embryo inside an egg develops into a baby bird, the egg hatches and the baby chick comes out. Egg hatch होता है और बेबी Chick बाहर निकल जाता है। The parent bird feed and protect the baby bird जब तक वो अपना ध्यान खुद नहीं रख सकते। फिर कुछ जो बर्ड्स के Chick होते हैं जैसे hen, they start moving and looking for food soon after they hatch. तो हैच होने के साथ ही वो मूव भी करने लग जाते हैं और अपने खाने के लिए खुद मूव होते हैं, लुकिंग फॉर फूड। ये मैंने इनको अरेंज कर दिया है सीक्वेंस में with the help of Fevicol, and now I will label it also properly. I hope आपको ये stages क्लियर हो गई होंगी। In the middle I will note down life cycle of Chick या हेन। ये आपको क्लियर हो गया होगा। इसके अंदर जो डिफरेंट प्रोसेस हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? इंक्यूबेशन भी एक प्रोसेस है इसके अंदर और हैचिंग भी एक प्रोसेस है। तो सबसे पहले female bird lays eggs and sits on egg, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंक्यूबेशन। ये देखिए, इसको मैं ऐसे टिल्ट करके आपको प्रॉपरली बता देती हूँ, आपको शायद अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। तो ये सबसे पहले हम देख रहे हैं adult हेन जो है, she lays eggs. इसको मैं प्रॉपरली लेबल कर दूंगी ताकि आसानी हो मुझे बाद में भी कभी निकाल कर देखने में और मुझे समझ में आ जाए सिर्फ देखने भर से। देखिए, eggs के बाद इंक्यूबेशन हुआ, फिर हैचिंग हुई और एक ये छोटा सा Chick बाहर आ गया। ये हैचिंग हो रही है। तो यहाँ से आपने दो टर्म सीख लिए होंगे, एक हैचिंग और एक इंक्यूबेशन। जब बैठती है हेन eggs के ऊपर, वो टाइम पीरियड इंक्यूबेशन का होता है। And lastly the chick moves around finding food for itself, और वो भी कन्वर्ट हो जाता है एक हेन या कॉक में। I hope ये आपको क्लियरली दिख रहा होगा। लेबल भी मैंने इस तरीके से किया है ताकि आपको समझ में आए। अब देखते हैं हम नेक्स्ट लास्ट वाला जो Life cycle है वो है Butterfly का, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है because इसमें बीच में एक स्लीपिंग स्टेज भी आती है। Insects like butterfly and house fly reproduce by laying eggs. इसके अंदर डिफरेंट stages होती हैं। Female lay, lay, lay eggs on the lower surface of leaf so that they remain hidden and protected. ये देखिए, मैं पहले अरेंज कर देती हूँ, फिर मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ।
इनको मैंने पहले जो अनजम्बल्ड थे मैंने इनको अनजम्बल किया है और अरेंज कर दिया है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग stages हैं इसकी। जब आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको भी ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। सबसे पहले मैं इसमें लेबल कर देती हूँ life cycle of butterfly. ये बहुत रेयरली दिखाई देते हैं। हमने butterfly तो देखी है लेकिन इसकी जो life cycle है वो बहुत ही रेयरली कहीं दिखाई देती है। It is very interesting to study about it. सबसे पहले जो है female lays eggs on the lower surface of the leaf ताकि वो हिडन रहे और प्रोटेक्टेड रहे। फिर each tiny egg hatches into a caterpillar. यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो एक वर्म जैसा लगता है और इसी को हम बोलते हैं larva. इसे हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? larva. Eggs के बाद जो आता है वो है caterpillar which looks like a worm. ये वर्म जैसा पतला सा दिखाई देता है। अब जो कैटरपिलर है feeds on leaves and grows rapidly in size. अभी इसका जो पूरा ईटिंग स्टेज होता है और ये बहुत फास्ट ग्रो होता है that it becomes too big to remain inside its old skin. इतना बड़ा ये हो जाता है। This process is called moulting. ये जो प्रोसेस है जिसमें वो शेड करता है अपनी old skin several times and grow into new ones, इसको बोलते हैं moulting. The caterpillar then forms a covering around itself called cocoon. ये जो pupa स्टेज रहती है इसी के अंदर कुकून बनाता है वो, और ये उसकी स्लीपिंग स्टेज रहती है।
Finally a beautiful butterfly breaks open the cocoon and comes out. क्या आपने कभी सोचा था कि butterfly की life cycle इतनी इंटरेस्टिंग होती होगी? जब हम butterflies देखते हैं तो वो हमें बहुत सुंदर दिखाई देती हैं, लेकिन उसके पीछे इतनी सारी stages जुड़ी हुई होती हैं। तो I hope you like my video students. अगर आपको ये अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। ये butterflies बहुत ही सुंदर हैं और इन्हें देखकर ही आप ये याद रखिएगा कि इनकी stages कैसी होती हैं। Bye bye.